तो यो वाटसब गाईज वेलकम बैक टू मैं अनदर वीडियो और आज की इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं और अच्छा सा एक्सपेरिमेंट इस ताले को हम 10 अनार की मदद से गलाएंगे और देखते हैं आखिर यह ताला पिखलता है या नहीं क्या होता है गाईज यह देखेंगे इस वीडियो में तो आएंगा इस शुरू करते हैं ऐसकी वीडियो को 就 कि तो सभसे पहले गाइज इस ताले को की मदद से यहां फिक्स कर लेता है ताकि ताल ही लेना तो यहां पे ताले को फिक्स कर रहें पहले यहां पे गाइज यह ताला पूरी तरह सेक्यूर हो चुका है यह चार कील की मदद से यह तो गाइज यहां पे आ चुका यह आठ अनार और बीच में यह ताला और अब देखते हैं इसे जलाने के बाद आखिर होता क्या है और यहां पे एक और रियक्शन होने वाला है जिसका नाम है क्रॉस रियक्शन मतलब कि गाइज हम सिर्फ एक अनार को जलाएंगा और एक तो गाइज अब है बारे इसमें आग लगाने की और देखते हैं क्या होता है गाइज तो गाइज यहां पे हमने जला और अब ख्याएज दूसे प्याएज प्रीज को जड़ी जला जाइज गाइज होता है कि डेन कर से उनके राधर से वारण तराला का रदैना कि आए । आप यह देकर सकते हैं यहां पर यह कितनी बूर भूर्णा कई लाट को पूर्णा के आप लगयाफ वारत है देख सकते हैं यहाँ छ gir को हुआ है एधास्य थाग क्या हो चुछा ओप देख सकते़ लिए च्वाइज। हूं यहाँ देख सकते हैं पूरी तरह छेद हो gì तरह ने इस देख सकते हैं यह रहाँ तक यह को भुष्थ पूरी तरह मेल्ट हो चुका है और अब क्या हो अनार की हलत और देखलो यह ने की आनार की अनार की जलाने के वाद सारी की आनार जल चुकि ए पूरी तरह बिल्कुल राख में बदल चुका है और यहां पर गाइस मेरा Cross Reaction पूरी अच्छी तरह हो यह गाइस यहां पर मेरे बस एक अनार को जलाने के बाद सारी की सारी अनार जल चुकिया गाइस आप देख सकते हैं यहां पर तो गाइज कैसा लगा आज का यह रेक्शन अगर अच्छा लगाओ गाइज तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं अगले एक नई वीडियो के साथ